जब हम रोटी बनाते हैं तो हमारा आटा बच ही जाता है। आज हम उसी आटे का बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनाने वाले हैं। बनाने का तरीका बिल्कुल अलग है, तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं इसे बनाना। सबसे पहले हम एक कटोरी के अंदर दो छोटी चम्मच बेसन लेंगे और साथ में हम यहाँ पे दो छोटी चम्मच सूजी लेंगे। स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और आधा चम्मच हम यहाँ पे लाल मिर्च कुटी हुई डालेंगे और ऊपर से हम धनिया की पत्ती डालेंगे। तो यहाँ पे हमें धनिया बारीक काट के नहीं डालना है, पूरी पूरी पत्ती ही डालनी है, जिससे हमारा नाश्ता है वो दिखने में बहुत ही सुंदर बनेगा। इस जगह आप पालक भी डाल सकते हो, लेकिन पालक की हम पूरी पूरी सिलाई करके डालनी है। इन सभी चीज़ों को हमें अच्छे से मिलाना है और थोड़ा सा पानी डालकर हमें यहाँ पर एक पतला सा बैटर बना के तैयार करना है। यहाँ पे हमें बैटर है ज़्यादा गाढ़ा नहीं रखना है, थोड़ा सा पतला ही रखना है इस तरह का, क्योंकि सूजी है वो पानी में थोड़ी सी फूलेगी। बैटर हमारा बनके तैयार हो चुका है, इसे हम थोड़ी देर के लिए साइड में रखेंगे। अब करते हैं हम आगे की तैयारी। अब मैंने यहाँ पे उबले हुए दो आलू लिए हैं, इन्हें हम अच्छी तरह से मैश कर लेंगे। आप चाहो तो इन्हें यहाँ पे ग्रेट भी कर सकते हो। ध्यान रखना है कि इसके अंदर कोई गुठली ना रहे। आलू मैश होने के बाद अब मैंने यहाँ पे एक गाजर को ग्रेट कर लिया है, वो डाल देंगे। साथ में हम यहाँ पे दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे। आधा चम्मच हम यहाँ पे डालेंगे लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच डालेंगे धनिया पाउडर और आधा ही चम्मच हम यहाँ पे चाट मसाला और स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे। आधा चम्मच कच्चा जीरा और ऊपर से हम बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। सभी चीज़ों को हम आलू में मिला लेंगे। तो यहाँ पे हमें आलू का डो बना के तैयार करना है। डो हमारा बन के तैयार हो चुका है, इसे हम साइड में रखेंगे। अब मैंने यहाँ पे बचा हुआ आटा लिया है, तो ये वही आटा है जिसकी हम रोटी बनाते हैं। इसमें से हमें एक बड़ी सी लोई बना के तैयार करनी है। लोई बनाने के बाद जैसे हम कचौरी बनाते हैं उस तरह का शेप हमें इस आटे का बनाना है। नाश्ता हमारा खस्ता बने उसके लिए इसमें हम एक या दो छोटी चम्मच तेल डालेंगे। अगर आपके पास बचा हुआ आटा नहीं है तो आप सूखे आटे में तेल डालकर आटा लगा के तैयार कर लें। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं आपको याद दिला दूँगी, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अब हमने यहाँ पर एक बड़ी सी रोटी बना के तैयार कर ली है। अब हम एक गिलास या कटोरी लेंगे और इस तरह से हम छोटी-छोटी पूड़ी कट कर लेंगे। तो रोटी को आप ज़्यादा मोटा नहीं बेले, पतला ही बेलना है और साइड के आटे को है इसे हम हटा लेंगे। अब हमने जो आलू का डो बना के तैयार किया था उसका इस तरह से छोटे रोल बनाना है हमें और पूड़ी के बीच में इसे रख कर इस तरह से फोल्ड करके हल्के हल्के हाथों से साइड को दबा देंगे। इन्हें बनाना बहुत ही आसान है। अगर आपको यहाँ पे और कोई शेप पसंद हो तो आप वो भी बना सकते हो। इसी तरह से हम सारा नाश्ता बना के तैयार कर लेंगे।
हमने जो सूजी और बेसन का जो बैटर बना के तैयार किया था, उसे इस नाश्ते को हम इसके अंदर अच्छे से डिप कर देंगे। और जैसे हमारा तेल गर्म होगा, उसके अंदर इन्हें फ्राई कर देंगे। इन्हें फ्राई होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, सिर्फ दो से तीन मिनट में ये बनके तैयार हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमें गैस की फ्लेम को मीडियम रखना है और मीडियम फ्लेम पर ही हम इन्हें उलटते पुलटते हुए अच्छे से क्रिस्पी होने देंगे। इस नाश्ते को बनाने के लिए हमें मार्केट से कुछ भी सामान लाने की ज़रूरत नहीं है, सारा सामान अपने घर में ही मिल जाएगा। ये बहुत कम सामान और कम टाइम में बनने वाला नाश्ता है ये। आप देख सकते हैं कि इनका कलर धीरे धीरे चेंज होने लगा है, यानी कि ये बनके तैयार है। इन्हें हम एक प्लेट के अंदर निकाल लेंगे और इसी तरह से बाकी का सारा नाश्ता बना के तैयार कर लेंगे। इस नाश्ते को बनाना बहुत ही आसान है और अगर एक बार इस नाश्ते को आप बना लोगे तो हमेशा इसे ही बनाओगे और गारंटी से आप बाज़ार का सारा नाश्ता भूलने वाले हो। और अगर एक बार इस नाश्ते को आप घर पे बना लोगे तो आपकी फैमिली में ये सभी को बहुत ही पसंद आने वाला है। तो फ्रेंड्स, बातों ही बातों में हमने सारा नाश्ता बना के तैयार कर लिया है। तो फ्रेंड्स, रोटी बनाते समय आटा बच जाए तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है। इस तरह से आप नाश्ता बना के चाय के साथ खा भी सकते हो। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। इसे खाने के लिए हमें न तो कोई चटनी और न ही किसी सॉस की ज़रूरत पड़ती है। इन्हें ऐसे ही खाए, खाने में बहुत ही मज़ेदार लगता है। तो आप कब ट्राई कर रहे हो इस रेसिपी को मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर आपको आज की मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Thank you for watching.